उद्धव ठाकरे पर विवादित टिप्पणी मामले में केंद्रीय मंत्री राणे बरी, कही थी तमाचा मारने की बात। सुनवाई के दौरान राणे के वकील ने कहा कि उन्होंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया जो धर्म, नस्ल, जन्म स्थान, निवास, भाषा, जाति या समुदाय या किसी भी आधार पर विभिन्न समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा दे रहा हो। उन्होंने कहा कि मामला राजनीति से प्रेरित है। Maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव Maharashtra के पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के खिलाफ अपमानजनक टिप्पणी के मामले में केंद्रीय मंत्री नारायण राणे को कोर्ट से बरी कर दिया है। अलीबाग के मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट एस डब्ल्यू उगाले ने राणे को बरी किया। केंद्रीय मंत्री राणे के खिलाफ रायगढ़ ज़िले के महाड़ में 2021 में भारतीय दंड संहिता की विभिन्न धाराओं के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई थी। उन्हें उनकी टिप्पणी के लिए रत्नागिरी ज़िले से गिरफ़्तार किया गया था। केंद्रीय मंत्री बनने के बाद नारायण राणे ने कोंकण में जन आशीर्वाद यात्रा निकाली थी। यात्रा के दौरान उन्होंने रायगढ़ ज़िले के महाड़ा में आयोजित एक पत्रकार वार्ता में तत्कालीन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बारे में बयान दिया था। तत्कालीन शिवसेना ने इसका विरोध किया था। उसके बाद राणे के खिलाफ महाड़ सिटी थाने में भारतीय दंड संहिता की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया था। राणे ने कहा था कि यह शर्मनाक है कि मुख्यमंत्री को स्वतंत्रता प्राप्ति के वर्ष के बारे में नहीं पता है। वह अपने भाषण के दौरान यह पूछने के लिए पीछे मुड़ गए कि आज़ादी को कितने वर्ष हो गए हैं। अगर मैं वहाँ होता तो उन्हें जोरदार तमाचा मार देता। उन्होंने दावा किया था कि ठाकरे 15 अगस्त पर राज्य की जनता के नाम अपने भाषण में यह भूल गए थे कि स्वतंत्रता प्राप्ति को कितने वर्ष हो गए। इस टिप्पणी के लिए राणे के खिलाफ Maharashtra में चार प्राथमिकियाँ दर्ज की गई थी। राणे के खिलाफ रायगढ़ ज़िले में महाड़ में 2021 में भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ नवासी लोक सेवक को चोट पहुँचाने की धमकी 504 सार्वजनिक शांति भंग करने के लिए जानबूझकर अपमान और 505 सार्वजनिक शरारत के अनुकूल बयान के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई थी। सुनवाई के दौरान राणे के वकील ने कहा कि उन्होंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया जो धर्म, नस्ल, जन्म स्थान, निवास, भाषा, जाति या समुदाय या किसी भी आधार पर विभिन्न समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा दे रहा हो। उन्होंने कहा कि मामला राजनीति से उन्होंने कहा कि मामला राजनीति से प्रेरित है, इसीलिए कानून की दृष्टि से खराब है। हालाँकि केंद्रीय मंत्री राणे ने ठाकरे के खिलाफ अपनी टिप्पणी का बचाव करते हुए कहा था कि उन्होंने ऐसा करके कोई अपराध नहीं किया है।